बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। halima sultan designing में खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए दो design लेके आई हूँ, गला और saleev design. आप मैचिंग design इस तरह से ड्रेस पे बना सकते हैं। पहले गला design बताऊँ किस तरह से आप गोल गला बना सकते हैं। इसकी पाँच इंच से थोड़ी सी ज़्यादा इसकी लंबाई है और पाँच इंच इसकी चौड़ाई है। ये फुल साइज़ का शर्ट नहीं है। और यहाँ से हमने इस तरह से कपड़ा छोड़ा, यहाँ से हमने इसको प्रेस कर लेना है। इसको चारों तरफ से हमने इस तरह से इसको बिठा लेना है इस तरीके के साथ। फिर यहाँ पे हमने इस पर सिलाई लगा लेनी है। अब मैंने ये कपड़ा लिया है, इसकी चौड़ाई मैंने ली है दो इंच। इसको फोल्ड कर लेना है, इस तरह से प्रेस कर लें और यहाँ से फिर इस तरह से फोल्ड करके इस तरह से डिब्बी बना लेंगे। यहाँ से कट कर लेंगे तो इस तरह से फिर इसको हमने समोसा बना लेना है। इसके एक कॉर्नर की तरफ से हमने इसको कट कर देना है इस तरह से। बाकी सब भी जो है डिब्बियाँ इसको सबको हमने इस तरह से बना के रेडी कर लेना है। उसके बाद हमने इसको गले में लगाना है। यहाँ से पहले गले को हम अंदर सिलाई लगा के इस तरह से सिलाई लगा लेनी है और दरमियान से यहाँ ये वाला कपड़ा जो है थोड़ा सा छोड़ के हमने इसको कट कर देना है। ये दरमियान से सारा कट कर दिया। इस तरह यहाँ पे हमने इसमें कट लगा लेने हैं और फिर इसको हमने दूसरी तरफ को निकाल लेना है इस तरह से। उल्टी साइड पे लगा के हमने सीधी साइड की तरफ निकाल लिया है। अब यहाँ पे अंदर वाली साइड पे पहले हमने सिलाई लगा लेनी है सारे। अब उसके बाद जो बाहर वाली सिलाई है वो हमने सिलाई भी लगानी है और इस तरह से ये समोसा जो है इनको भी हमने इसमें अटैच करते जाना है इस तरह से। ये एक फिर दूसरा इस तरह से हमने इसको बारी बारी रखते जाना है। आप design थोड़ा चेंज भी करना चाहें तो कर सकते हैं, थोड़े फासले पे भी रख सकते हैं, दो दो या तीन तीन करके भी आप उसको लगा सकते हैं। हर तरीके से design बहुत प्यारा लगेगा। तो मैंने इसको बिल्कुल एक ही design से बिल्कुल साथ साथ इस तरह से रख के इस पे लगाई हैं। इस तरह से गुलाई भी इसकी जहाँ पे आती जाएगी उसी तरह हमने इसको वहाँ पे टर्न होते जाना है और साथ साथ हमने इसको लगाते जाना है। ये शर्ट में इस कलर का वो थोड़ा सा design था इसलिए मैंने इसको इस कलर में लिया है। इस तरह से इसकी मैचिंग बहुत अच्छी हो जाती है, गला बहुत खूबसूरत लगता है। इस तरह से ये सिलाई इसकी मैंने यहाँ पे निकाल दी है। ये देखिए रेडी हो चुका है, कितना खूबसूरत गला लग रहा है। और मैं इसी से मैचिंग मैंने saleev design बनाया है, उसको भी इस तरह से तकरीबन यानी कि उस कलर में वो कलर आ जाए इस तरह से। यहाँ पे मैंने इसकी जो लंबाई है उसकी वो साढ़े बीस इंच है। और फ्रंट से बाजू जो है आप जितनी ज़्यादा चुनट डालना चाहें उतनी ज़्यादा ज़्यादा खुले रख लें।
यहाँ से फिर हमने जो यह ज़्यादा कपड़ा है आगे से, वहाँ मैंने चुन डालने हैं और जहाँ से जो हमने आगे से बंद करना है, जो पट्टी लगानी है, उसकी चौड़ाई जो हमने वो कम रखनी है। इस तरह से ये मैंने पाँच इंच इस तरह से चेपी की लंबाई ली है, डबल चेपी की। अब हमने ये कपड़ा जो है फ्रंट से हमने इसके चुनर डालने हैं और फ्रंट पे जो पट्टी लगानी है, ये कपड़ा साइड से उतरा था, यहाँ से हमने इस साइड से हमने चेपी को प्रेस कर लेना है। ये design हमने इसके फ्रंट पे ले आना है। इस तरह से लाइनिंग इसमें आ जाएंगी। इसको प्रेस कर लेना है और जो साइड पे जो कपड़ा है थोड़ा सा छोड़ा उसको इस तरह से प्रेस कर लेना है और दोबारा फिर इस तरह से इसको इस तरह फोल्ड कर लेना है। यहाँ से हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे और जो इजाफी कपड़ा है यहाँ से उसको हमने कट कर लेना है और फिर इसको हमने इसके इस तरह से फोल्ड कर देना है। इस तरह से हमारी ये पट्टी तैयार हो जाएगी। ये पट्टी हमारी इस तरह से रेडी हो चुकी है। यहाँ से जो खुली साइड है यहाँ पे हमने उस पर सिलाई लगानी है जिस पे चूना डालना है। सबसे पहले हम अब चूना डालेंगे। यहाँ पे हमने फुल बड़ा टांका रख लेना है, जिससे चुन बहुत इजीली डल जाते हैं और यहाँ पे एंड पे हमने इसके सिलाई लगा लेनी है। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम इस तरह से धागे को पकड़, एक धागे को पकड़ के इस तरह से खींचते जाएंगे तो ये हमारे इस तरह से चुनट डालते जाएंगे। इस तरह से चुनट डाल के हमने सारे चुनट को एक साइज़ में बराबर कर लेना है और उनका साइज़ उतना रखना है जो हमने पाँच इंच की पट्टी जो तैयार की थी उसके हिसाब से, यानी कि जितना उसका उसकी लंबाई है, ये चुनट डाल के सारे बराबर होके उतनी बन जाए। ये हमारे इस तरह से चुनट बन चुके हैं। ये देखिए यहाँ पे चुनट डाले हैं और ये पट्टी को मैंने इसके बराबर कर लिया है इस तरह से। अब हमने यहाँ से जो कपड़ा फोल्ड किया था यहाँ पे इस पे बाजू के यहाँ उसको उल्टा करके इस तरह से सिलाई लगा लेंगे इस पर। यहाँ पे जो हमारी पहले नीचे भी सिलाई लग चुकी है, ध्यान रहे कि ये सिलाई भी वो इसमें आ जाए, उसके ऊपर ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे। और ऊपर वाली साइड पे जो हमने इस तरीके वजह उससे जो लाइन बन चुकी है, इस तरह हमारा सिलाई लगाना बहुत इजी हो जाता है। हम बिल्कुल ऊपर ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे।
ये हमारी सिलाई इस तरह से लग चुकी है। अब हमने इस तरह से सीधा कर लेना है इसको इस तरफ को। और उसमें ऑरेंज कलर था, अब मैं इसमें ऑरेंज लेस दूंगी इस तरह से। ये देखिए कितना उसके साथ मैचिंग हो जाएगा। और इसमें ये बारीक से दूसरी लेस है, शीटर लेस है, इसमें बहुत प्यारी लगेगी। इसमें आप design चेंज भी कर सकते हैं। जो चुनर डाले हैं बाजू, उनका हम दरमियान लेके उसमें सीढ़ी लेस जो चौड़ाई में होती है वो भी दे के इस design को बना सकते हैं, वो भी बहुत ज़बरदस्त लगता है। इस तरह से लेस भी हम इसके अंदर देते जाएंगे और ऊपर हम सिलाई लगाते जाएंगे। इस ईद पे आप इस design को ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही खूबसूरत design है, बहुत प्यारा लगता है। और मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और जो नए हैं उसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त आ रही है, उनको ज़रूर वॉच कीजिएगा। अब यहाँ पे एंड पे हमने सिलाई लगा लेनी है। हमारा बाजू इस तरह से रेडी हो चुका है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अल्लाह हाफिज़।